हैल्लो दोस्तों, मैं नीतीश, हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोगों को स्वागत करते हैं। आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि लेटरल टी अनइक्वल का कैसे हम लोग बैक पॉइंट मार्किंग करते हैं। ओके फ्रेंड, तो हम लोग क्यों करते हैं, तो लेटरल टी के ब्रांच बैठाने के लिए या होल मार्किंग करने के लिए। ओके फ्रेंड, तो बहुत सारा फिटर लोग क्या करता है ना, ये जो इधर से अगर फ्रेंड ड्राइंग में दिया हुआ 300 लेंथ, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे, मान लीजिए कि मेरा ड्राइंग में दिया हुआ 300, तो 300 पे बहुत आदमी क्या करता है ना, यहाँ पे यहाँ पे 300 ये वाला पॉइंट मिलाकर होल का मार्किंग कर देता है। ओके फ्रेंड, ये मेरा पूरा गलती होता है। ओके फ्रेंड, इसका हम लोग सेंटर निकालना पड़ता है और बैक पॉइंट निकालना पड़ता है। ओके फ्रेंड, तो ये कैसे निकाला जाता है फ्रेंड, तो इसका एक फार्मूला होता है, हाइडर half O D divide tan forty five degree. Okay friend, इसको देख सकते हैं। तो मेरा 57 ए चार इंची का है और चार इंची इंटू थ्री इंची का बतलाने वाला है फ्रेंड। तो मेरा चार इंची का ओडी होता है एक सौ चौदह एम एम, तो इसको हाफ कर देंगे तो fifty seven, fifty seven divide tan forty five हो जाएगा, तो मेरा आंसर आ जाएगा fifty seven M M. Okay friend, तो हम लोग क्या करते हैं, जैसे कि देख सकते हैं फ्रेंड, अगर मेरा ड्राइंग में इधर से अगर लेंथ दिया होगा इधर से, तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें हाइडर का हाफ ओडी प्लस कर देंगे, वो केवल 45 डिग्री के लिए। ओके फ्रेंड, जैसे कि देख सकते हैं हाइडर हमारा चार इंची के एक सौ चौदह ओडी है, तो इसका 57 मार्किंग कर देंगे। ओके फ्रेंड, यहाँ पर देख सकते हैं 57 हाफ ओडी मार्किंग कर दिए फ्रेंड। अब इसको क्या करेंगे हम लोग, पूरा राउंड इसको देख सकते हैं, पूरा राउंड इसको हम लोग मार देंगे, इसको हम लोग पूरा राउंड मार देंगे। ओके फ्रेंड, अब इसको क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे ये मेरा ब्रांच को यहाँ पे क्या करेंगे, सेट कर देंगे। ओके फ्रेंड, और मेरा ये वाला लाइन और ये वाला लाइन मेरा ब्रांच का मिलना चाहिए। ओके फ्रेंड, जिसे देख सकते हैं ये दोनों तरफ का ब्रांच का लाइन मिलना चाहिए। ओके फ्रेंड, देख सकते हैं फ्रेंड, ये मेरा जो यहाँ पे ये पूरा पॉइंट मिलना चाहिए। ओके फ्रेंड, अब इसको हम लोग मार्किंग करके आप लोगों को दिखा देते हैं होल का। जैसे फ्रेंड देख सकते हैं मेरा होल का मार्किंग हो गया। ओके फ्रेंड, अगर मेरा ड्राइंग में अगर इधर से इधर से अगर थ्री हंड्रेड से जितना भी दिया हो फ्रेंड उसमें हम लोग प्लस करेंगे। ओके फ्रेंड, इसमें हम लोग हाइडर का हाफ ओडी प्लस कर देंगे। ओके फ्रेंड, हाइडर का हाफ ओडी हम लोग प्लस कर देंगे। ओके फ्रेंड, जैसे देख सकते हैं फ्रेंड, अगर इधर से मेरा अगर लेंथ दिया रहता, इधर से अगर लेंथ दिया होगा तो इसको हम लोग सपोज डेट मेरा फ्रेंड अगर इधर से अगर मेरा लेंथ दिया हो रहा है, सपोज डेट मान लीजिए कि इधर से मेरा लेंथ दिया हो रहेगा फोर हंड्रेड या वन वन थाउजेंड एक मीटर की जितना भी दिया होगा। ओके फ्रेंड, तो हम लोग इधर से क्या करेंगे, इधर में हमारा माइनस होगा। ओके फ्रेंड, इधर में मेरा माइनस होगा। जैसे देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे मान लीजिए कि 420 दिया हुआ फ्रेंड, इधर से हम लोग इधर में 50 हाफ ओडी 57 45 डिग्री के लिए इधर में हम लोग माइनस करेंगे। ओके फ्रेंड, अगर मान लीजिए कि इधर से अगर दिया हुआ थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड दिया हुआ तो इसमें हाफ ओडी हम लोग इसमें प्लस करेंगे। ओके फ्रेंड, जैसे देख सकते हैं, और प्लस करने के बाद ये मेरा लाइन मिलना चाहिए। देख सकते हैं फ्रेंड, प्लस करने के बाद ये वाला लाइन मेरा मिलना चाहिए। ओके फ्रेंड, ये वाला लाइन मेरा यहाँ पे आके मिल जाएगा। इसी को हम लोग ब्रांच का बैक पॉइंट बोलते हैं। ओके फ्रेंड, इसको करके हम लोग होल का मार्किंग आसानी से कर सकते हैं। ये वाला लाइन मेरा मिलना चाहिए और ये वाला लाइन मिलना चाहिए और ये वाला भी पॉइंट मिलना चाहिए। उम्मीद करते हैं फ्रेंड कि मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, तो हमारे चैनल को like and share and subscribe कीजिए। Thank you.